उपसर्ग। क्लास नाइन्थ के लिए हिंदी व्याकरण में आज का हमारा प्रकरण है उपसर्ग। आइए आज हम उपसर्ग के बारे में पढ़ते हैं और जानते हैं कि उपसर्ग की हिंदी व्याकरण में क्या आवश्यकता है और इसका क्या कार्य है। उपसर्ग उप और सर्ग से मिलकर बना है। उप का अर्थ होता है समीप और सर्ग का अर्थ होता है रचना करना। परिभाषा के साथ अभी स्पष्ट हो जाएगा कि उपसर्ग को समीप में रचना करने वाला क्यों कहा गया। हिंदी व्याकरण में इसकी जो सबसे बड़ी आवश्यकता पड़ी शब्द निर्माण के लिए पड़ी, क्योंकि किसी भी भाषा के शब्दों का अगर आपको संग्रह करना है, उसको बढ़ाना है, तो उसके शब्दों का निर्माण करना होगा। उसी मूल शब्द और रूढ़ शब्द से ही नित नए शब्द बनाए जाते हैं। तो हिंदी भाषा में भी जो इसकी आवश्यकता हुई उपसर्ग की, वो शब्द निर्माण करने के लिए, रचना करने के लिए हुई, क्योंकि शब्दों का निर्माण चार तरह से होता है, आप जानते ही हैं: उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास के द्वारा। इसका कार्य है शब्दार्थ, शब्द के अर्थ को बदलना। किसके शब्द के अर्थ को बदलना? हिंदी भाषा के जो भी रूढ़ और मूल शब्द हैं उसके अर्थ में परिवर्तन कर देना, उसके अर्थ को ही बदल देना, इसका मूल कार्य है। आइए इसकी परिभाषा पढ़ते हैं। इसकी परिभाषा है हिंदी भाषा के वे लघुतम सार्थक खंड, या आप कह सकते हैं शब्दांश भी कह सकते हैं उन्हें, या अव्यय, जो किसी मूल शब्द या रूढ़ शब्द के प्रारंभ में ही जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाकर एक नए सार्थक शब्द की रचना करते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि उपसर्ग समीप में जाकर रचना करने वाला उपसर्ग क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये शब्द के प्रारंभ में ही लगता है, समीप में लगता है, इसीलिए इसको कहा गया कि किस ये एक नए सार्थक शब्द की रचना करते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं, आइए तीन चार उदाहरण देख लेते हैं, समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से ये मूल शब्दों में लग करके परिवर्तन करता है। जैसे एक मूल शब्द है हार। हम हार मूल शब्द में चार उपसर्गों को लगाते हैं, एक बार आ, फिर वी, फिर प्र और फिर सम, और देखते हैं इसका अर्थ कैसे परिवर्तित हो रहा है। अगर हार में हम आ उपसर्ग लगाते हैं तो ये शब्द बनता है आहार, जिसका अर्थ होता है भोजन। उसी हार मूल शब्द में यदि हम वी नामक उपसर्ग जोड़ते हैं तो शब्द बनता है विहार, लेकिन इसका अर्थ हो जाता है घूमना। उसी हार मूल शब्द में यदि हम प्र नामक उपसर्ग लगाते हैं तो जिसका ये शब्द बनता है, एक नया शब्द बनता है प्रहार, और इसका अर्थ हो जाता है चोट करना।
उसी हार मूल शब्द में यदि हम सम नामक उपसर्ग लगाते हैं तो ये शब्द बनता है संहार, लेकिन इसका अर्थ हो जाता है विनाश। इसका मतलब ये हुआ कि आप देख रहे हैं कि कितनी बार मूल शब्द में ये नए नए उपसर्ग लग रहे हैं और हर बार एक नया शब्द बना रहे हैं और नए शब्द के साथ साथ नया परिवर्तन कर रहे हैं, उसके अर्थ में परिवर्तन ला दे रहे हैं। हार इन मूल शब्दों में परिवर्तन ला दे रहे हैं। किस तरीके से परिवर्तन ला रहे हैं? वो समीप में लगकर, वो प्रारंभ में लग करके परिवर्तन ला रहे हैं। ज़रूरी है कि आप उपसर्ग की विशेषता के बारे में भी जान लें। तो उपसर्ग की क्या विशेषता है? मुख्यतः इसकी तीन विशेषताएं हैं। तीन विशेषताओं में पहली विशेषता यह है कि शब्द के अर्थ में नई विशेषता लाना। इसके मुख्यतः तीन कार्य होते हैं। पहला कार्य यह है कि शब्द के अर्थ में नई विशेषता लाना। किस तरह से ये नई विशेषता ला रहा है? जैसे बल में यदि मैंने प्र उपसर्ग लगाया तो शब्द बन गया प्रबल। ये विशेषता ला रहा है। बल के साथ प्र लग रहा है यानी प्रबल, इसके अर्थ में विशेषता ला रहा है। शासन में अनु लग जा रहा है तो अनुशासन बन जा रहा है, ये इसके शब्द के अर्थ में विशेषता ला रहा है। और दूसरा इसका कार्य क्या है? शब्द के अर्थ को उलट देना। देखिए ये कभी-कभी शब्दों को उलट भी देता है, विपरीतार्थक अर्थ देता है, एकदम विलोम शब्द कर देता है। जैसे सत्य में यदि मैं अ उपसर्ग को जोड़ दूं तो यहाँ पर क्या हो जाता है? असत्य। सत्य का असत्य, यश का अपयश, यानी अप नामक उपसर्ग अगर यश के साथ जुड़ जाए तो यश का अपयश। आप देख रहे हैं कि एक शब्द में अगर इस तरीके से उपसर्ग को जोड़ रहे हैं मूल शब्दों में तो ये निश्चित रूप से विपरीतार्थक कर दे रहा है। और तीसरा इसका कार्य क्या है? शब्द के अर्थ में कोई खास परिवर्तन न करके मूलार्थ के इर्द गिर्द ही अर्थ प्रदान करना। जैसे शुद्ध है तो विशुद्ध, यानी अत्यधिक जब परिमार्जित अवस्था में पहुंच जाए, एक तो शुद्ध है ही, वो परिमार्जित है, लेकिन अत्यधिक जब परिमार्जित हो जाता है, अत्यधिक शुद्ध है, वो विशुद्ध है। भ्रमण परिभ्रमण, भ्रमण माने भी घूमना होता है और परिभ्रमण का अर्थ हो जाता है चारों ओर घूमना। तो आप देख रहे हैं कि तीसरा जो इसका कार्य है वो शब्द के अर्थ में कोई खास परिवर्तन न करके मूलार्थ के इर्द गिर्द अर्थ प्रदान ही करता है। ये इसके तीन मुख्य रूप से कार्य हैं, यही इसकी तीन विशेषता है। उपसर्गों की संख्या। हिंदी में प्रचलित उपसर्गों को निम्नलिखित भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला संस्कृत के उपसर्ग, दूसरा हिंदी के उपसर्ग, तीसरा उर्दू के उपसर्ग, चौथा अंग्रेजी के उपसर्ग और पांचवा है उपसर्गवत अव्यय। लेकिन इसे विस्तृत रूप से बताने के पहले हम ये चाहते हैं कि आपको बता दें कि संस्कृत के उपसर्ग, जो संस्कृत के उपसर्ग हैं वो संस्कृत के शब्दों के ही साथ लगेंगे। हिंदी के जो उपसर्ग हैं वो हिंदी के शब्दों के ही साथ लगेंगे। उर्दू के जो उपसर्ग हैं वो उर्दू शब्दों के ही साथ लगेंगे। अंग्रेजी के जो उपसर्ग हैं वो अंग्रेजी शब्दों के साथ लगेंगे। और उपसर्गवत अव्यय, एक जो अव्यय है वो शब्दांश की तरह तो नहीं रहता है, लेकिन एक अव्यय की तरह रहता है, वो संस्कृत में अक्सर करके होता है। इस तरह से अव्यय के साथ जुड़ कर जो शब्द अव्यय के साथ जुड़े वे उपसर्गवत अव्यय होते हैं। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं संस्कृत के उपसर्ग। संस्कृत के उपसर्ग जैसे अति, जैसे है अति। यदि अति के साथ अति उपसर्ग संस्कृत के शब्दों के साथ लगाते हैं, जैसे काल है, आचार है, अधिक है, तो ये क्या बन जाते हैं? अतिकाल, अत्याचार, अत्यधिक। उसी तरीके से अधि है, अधि उपसर्ग के साथ देखिए ये किस किन किन शब्दों का निर्माण हो रहा है, अधिराज, अधिपति, अध्यक्ष। इसी तरीके से हिंदी के उपसर्ग हैं जैसे अन, अनमोल, अनदेखा, अनकहा, उन, उनतीस, उनचास, उनसठ। यहाँ पर थोड़ा सा रुकना होगा और समझना आपको ये है कि कभी-कभी जैसे देता है उनतीस या उनचास दे दिया, ये कठिन तो ये है, जैसे उनचास है, उनसठ है, और आपसे कह दिया जाए कि उनचास शब्द में आए उपसर्ग और मूल शब्द को अलग कीजिए, तो आप कैसे अलग करेंगे? इसमें से उन तो आपका हो गया, ये उपसर्ग हो गया, लेकिन आपका मूल शब्द इसमें क्या बचता है? क्या चास बचता है? नहीं, उनका अर्थ ही होता है एक कम। अगर उनतीस है तो आप इसे कह सकते हैं उन धन तीस, यानी तीस से एक कम, उसे उनतीस कहते हैं। इसी तरीके से उनचास है तो आप इसका जो अलग-अलग खंडन करेंगे इस तरीके से करेंगे, उन धन पचास, यानी पचास से एक कम, उसे उनचास कहते हैं। उसी तरीके से उनसठ है तो उन धन साठ, यानी साठ से एक कम है इसलिए उसको उनसठ कहते हैं। तो इसका आप जब खंडन करेंगे, इसे अलग-अलग करेंगे तो इसका ध्यान दीजिएगा। उसी तरीके से एक भर उपसर्ग है हिंदी का, अगर इसके साथ एक नए शब्दों का निर्माण होता है, देखिए भरपेट, भरपूर, भर दिन। उर्दू के उपसर्ग, जैसे मैंने पहले भी बता दिया था कि जो भी उपसर्ग है, जिस भी भाषा के उपसर्ग होंगे वे अपनी ही भाषा में लगेंगे, दूसरी भाषा में नहीं लगेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि हम हिंदी का उपसर्ग ले जाकर के उर्दू में लगा दें या उर्दू का उपसर्ग ले जाकर के संस्कृत में लगा दें, ऐसा नहीं हो सकता। तो उर्दू का उपसर्ग जैसे है ला, तो ला से जैसे शब्द बन रहा है लाचार, लापता, लाजवाब।
वैसे बद है, बद के साथ बनता है बदसूरत, बदनाम, बदमाश। अंग्रेजी के उपसर्ग ये सब है, हेड है, तो ये भी अपने ही शब्दों के साथ लगे हुए हैं, सब इंस्पेक्टर, सब जज, हेड मास्टर, हेड क्लर्क आदि। इस तरीके से आ, आपके ये चार तरह के उपसर्ग हो गए। पांचवा उपसर्ग आपका है।